मैं बस कोएंबटूर में एक परिवार में किसी के एक घर आया हुआ था ये भारतीय परंपरा का एक हिस्सा है कि अगर कोई घर आये तो हमेशा पहली चीजी होती है ये वेलकम करने का पहला तरीका है एक ग्लास पानी हमेशा तो ये महिला ट्रे में एक ग्लास पानी लेकर आई मैंने उन्हें देखा, वो मुझे काली जैसी दिखी आपने काली के बारे में सुना है आप सभी ने? जो भारती नहीं है आपने काली के बारे में सुना है? काली देवी का एक भैंकर रूप है जी बाहर निकली हुई है और हर तरफ खून ही खून है और यह सब तो मैंने बोला आज आप काली जैसी दिख रही हैं मुझे पानी नहीं पीना है जैसे ही आप कहते हैं मुझे पानी नहीं पीना है एक और बात है जो आपको जाननी जरूरी है अगर आप एक दक्षन भारतिये घर में जाएं, जब वो पानी लाएं, आपको ना नहीं कहना हैं, आप एक घूट पी लीजे, आप समझ रहें? अगर आपने ना कह दिया, तो वो बहुत बुरा मान जाएंगे, कि आप उनके घर में पानी पीने से मना कर रहे हैं, तो आप मुझे पता था कि अब एक और ड्रामा शुरू होगा, फिर मैंने कहा, ओके, पहले आप एक घूट पीजे, उन्होंने एक घूट पी और बोली, इस का मतलब, उन्हें लगा, मैं उन्हें खाना चकने वाला बना रहा हूँ, और वो बोली, ये पानी अच्छा है, उनका मतलब था, मैंने इसमें जहर नहीं मिलाया, मैंने का, आपको जहर मिलाने की ज़रूत नहीं, आप जैसी हैं, वो ही काफी है, इसको थोड़ी देर के मैंने का, बस इतनी सी बात है, आपका ये जीवन बस इसी लिए है, आप या तो इसको मीठा बना सकते हैं, या इसे जहरीला बना सकते हैं, या आपके उपर है, बस इतनी सी बात है, तो ये पानी, आज, इसके बारे में हम भारत में कितने ही तरीकों से जानते हैं, कि पानी के मॉलिक्यूल जो मिलकर पानी की कोशिकाईं बनाते हैं उनमें चीजों को याद रखने की अद्भुत क्शमता होती है पानी के चारों तरफ जो कुछ भी होता है वो इसे याद रखता है ये जिस भी चीज के संपर्क में आता है ये उसे याद रखता है ये जीवित है ये जीवित है और बुद्धिमान है पानी बिलकुल वैसे ही बरताव करता है जैसे की इनसान का नर्व सिस्टम करता है अगर आप अगर आप इस पानी को लें और किसी तरह की भावना से सिर्फ इसे देखें तो तुरंत इसकी molecular बनावट बदल जाएगी अगर आप इसे दूसरी तरह की भावना से देखें तो ये अलग तरीके से बदल जाएगा अब ये बात दादी मा की कहानी भर नहीं रह गई है आज भी दक्षन भारतिय घरों में अगर आप जाएं और देखें पानी को देवता की तरह रखा जाता है आप समझ रहें इस पर विभूती यानि पवितर भस्म लगी होती है रोज इसकी बाकाइदा पूजा होती है पीने से पहले पानी की पूजा होती है क्योंकि हम हमेशा से जागरूक रहे हैं कि पानी में याददाश्त होती है अगर इसमें सही चीजों की यादश्त होगी तो या आपके भीतर सही काम करेगा अगर इसमें बुरी चीजों की आदाशत है तो आपके भीतर बुरे काम करेगा